हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं 2012 की Telugu language action comedy film Poola Rangadu का, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया हुआ है Thadaka Returns. फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है Veerabhadram ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे Sunil और Isha Chawla. Poola Rangadu यानी कि Thadaka Returns फिल्म की कहानी की बात करें तो रंगा, जिसका रोल प्ले कर रहे Sunil, जो एक रियल एस्टेट ब्रोकर है और मार्केट में काफ़ी मंदी होने की वजह से उनकी फाइनेंशियल हालत थोड़ी काफ़ी डिफिकल्ट हो चुकी है और उसके बाद एक बड़ी प्रॉपर्टी को खरीदने का उनके पास बड़ा मौका आता है और वो किसी मनी लेंडर की मदद से उस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट कर देते हैं। मनी लेंडर का रोल प्ले करे पृथ्वी, लेकिन जब उस प्रॉपर्टी के लिए वो बायर्स ढूंढने निकलते तब उन्हें रियलाइज होता है कि इस प्रॉपर्टी के ऊपर कोंडा रेड्डी और लाला गौड़ा के बीच में काफ़ी बड़ी डिस्प्यूट चल रही है। कोंडा रेड्डी का रोल प्ले करे देव गिल, लाला गौड़ा का रोल प्ले करे प्रदीप रावत। अब रंगा इस मैटर से किस तरह से बाहर निकलेगा, इसका हल कैसे ढूंढेगा, और जब इन सभी चीज़ों का वो सवालों का जवाब ढूंढने निकलता है तब उसे रियलाइज़ होता है कि लाला गौड़ा की लड़की यानी कि अनीता, जिसका रोल प्ले कर रही है Isha Chawla, वही एकमात्र उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। अनीता के माध्यम से और अपने फ्रेंड वासु की मदद से रंगा कोंडा रेड्डी और लाला गौड़ा की फैमिलीज को एक करने की कोशिश कर रहा है। वासु का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे अली। अब क्या रंगा अपने प्लान को अंजाम दे पाएगा, वो क्या सक्सेस हो पाएगा, और वो दोनों फैमिली जो एक दूसरे की जानी दुश्मन है उन लोगों को एक साथ मिला पाएगा, यही सब बातें फिल्म की कहानी बनाती है। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है Veerabhadram ने। फिल्म की स्टोरी और स्क्रीन प्ले रूटीन और प्रिडिक्टेबल है। हालांकि फिल्म 2012 में बनाई गई है और 2021 में डब हो रही है, यानी कि 9 साल हो चुके हैं। इस 9 साल के दौरान ऐसी काफ़ी स्टोरी आपने देखी होगी और साथ ही में इस टाइप का स्क्रीन प्ले भी देखा होगा, जिसकी वजह से ये सभी चीज़ें आपको रूटीन लग सकती है। हालांकि 2012 में भी ये स्टोरी रूटीन ही थी, क्योंकि उसके पहले इस टाइप की स्टोरी काफ़ी आ चुकी थी और इस फिल्म में कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट डाले हुए थे जो पहले की यानी कि 2012 से पहले जितनी भी इस फिल्म से पहले बनी हुई फिल्में हैं उसमें से थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डायरेक्टर ने उठाया हुआ है। इस फिल्म को हम 2012 की फिल्म के हिसाब से ही रिव्यू करेंगे। ओवरऑल Veerabhadram ने इस फिल्म का डायरेक्शन अच्छी तरह से किया हुआ है। फिल्म में जिस तरह से कमर्शियल एलिमेंट डाले हुए, जिस तरह से उसको एग्जीक्यूट किया हुआ है, वो सभी चीज़ें अच्छी थी। फिल्म का स्क्रीन प्ले जहाँ पे फर्स्ट हाफ आपको बढ़िया देखने को मिलेगा, उसकी पेस भी बढ़िया है, जहाँ पे सभी चीज़ें फटाफट दिखाई गई है और साथ ही में कॉमेडी और एक्शन काफ़ी बढ़िया तरीके से पेश किया हुआ है। इन सभी चीज़ों को एक कमर्शियल टच देते हुए उन्होंने एक बढ़िया सा आउटपुट हमारे सामने पेश किया हुआ है। लेकिन सेकंड हाफ उनका उतना बढ़िया नहीं है, उसमें उनकी ग्रिपिंग इतनी बेहतरीन नज़र नहीं आ रही थी।
जिसकी वजह से सेकंड हाफ में कुछ चीज़ें बोरियत नज़र आ रही थी और साथ ही में काफ़ी सीरियस भी नज़र आ रही थी। फिल्म का जॉनर है एक्शन कॉमेडी, जहां पे सेकंड हाफ में कॉमेडी थोड़ी कम नज़र आ रही थी। हालांकि क्लाइमैक्स को अच्छी तरह से डायरेक्टर ने एग्जीक्यूट किया हुआ था। फिल्म का क्लाइमैक्स जहां पे एक एक्शन सीक्वेंस डाला हुआ है वो भी बढ़िया है। उस एक्शन सीक्वेंस, उस क्लाइमैक्स फाइट सीक्वेंस की जो कोरियोग्राफी थी वो भी बढ़िया थी। उसको अच्छी तरह से कैमरामैन ने शूट भी किया हुआ था और ऑडियंस को वो सभी चीज़ें बढ़िया तरीके से कनेक्ट भी करेगी। उस क्लाइमैक्स में काफ़ी इमोशनल टच भी दिया हुआ है जो आपको ज़रूर पसंद आने वाला है। सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो डिसेंट देखने को मिलेगी। एडिटिंग की बात करें तो वो काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही थी। फिल्म के डायलॉग काफ़ी अच्छे थे और साथ ही में सभी एक्टर्स ने काफ़ी बढ़िया तरीके उन सभी डायलॉग को डिलीवर किया हुआ था। सभी डायलॉग में जो कॉमेडी पंचेस थे उन सभी पंचेस को एक्टर ने काफ़ी बढ़िया तरीके से डिलीवर किया हुआ है, जिसकी वजह से वो हमें हंसाने में ज़रूर कामयाब रहे थे। म्यूजिक की बात करें तो वो अच्छा था और बैकग्राउंड स्कोर जो काफ़ी बढ़िया तरीके से सुनने को मिलने वाला है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर फिल्म को और बेटर बना रहा था, खास करके क्लाइमैक्स फाइट सीन में। क्लाइमैक्स फाइट सीन में जो बैकग्राउंड स्कोर सुनने को मिलता है वो फिल्म के उस सीन को और बेटर बना रहा था और साथ ही में उसमें जो इमोशनल एंगल डाला हुआ था वो हमें बेहतरीन तरीके से कनेक्ट करेगा। फिल्म के लीड एक्टर यानी कि Sunil जो रंगा का रोल प्ले करते हुए नजर आते हैं और वो एक आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस डिलीवर करते हुए नजर आते हैं। उन्होंने कॉमेडी डिपार्टमेंट में, एक्शन सीक्वेंस में, इमोशनल डिपार्टमेंट में सभी जगह पे अपना एक शानदार परफॉर्मेंस दी हुई है। उनकी कॉमेडी स्किल आपको पता ही है, वो काफ़ी शानदार तरीके से अपनी कॉमिक टाइमिंग से हमें हंसाने में कामयाब रहते हैं। उनका स्क्रीन प्रेजेंस हमें फिल्म में काफ़ी बढ़िया नजर आता है। उनके स्क्रीन प्रेजेंस में हम बढ़िया तरीके से एंटरटेन हो पाते हैं। Isha Chawla जो फिल्म की लीड एक्ट्रेस है, उनका ग्लैमरस अवतार हमें पसंद आएगा। साथ ही में जिस तरह से उन्होंने अपने परफॉर्मेंस में काम दिखाया हुआ है वो हमें इम्प्रेस कर लेती है। उनका लुक फिल्म में काफ़ी बढ़िया था। साथ ही में जो केमिस्ट्री उन्होंने Sunil के साथ शेयर की हुई है वो काफ़ी अच्छी तरह से दिखाई देती है। उसका आउटपुट स्क्रीन में देखने में मज़ा आता है। एक सीन में जहाँ पे वो Sunil को प्रपोज करती है वो काफ़ी अच्छी तरह से सीन फिल्माया गया है। फिल्म के कॉमेडियन यानी कि अली, रघु बाबू वो अपने रोल में काफ़ी बढ़िया नजर आ रहे थे। देवगिल, प्रदीप रावत दोनों विलन का रोल प्ले कर रहे थे और वो एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। देवगिल जिनका कैरेक्टर जिस तरह से लिखा हुआ था डायरेक्टर ने वो उतना मज़ा नहीं आ रहा था। उनके कैरेक्टराइजेशन में थोड़ी कमी नज़र आ रही थी। उस कैरेक्टर को थोड़ा और बेटर कर सकते थे। पृथ्वीराज जो मनी लेंडर का रोल प्ले करते हुए नजर आते और उनका रोल जितना भी था वहाँ पे वो हमें हंसाने में कामयाब रहते। शकुंतला जिनका एक कैमियो अपीयरेंस था और अपने कैमियो अपीयरेंस में वो हमें आसानी से काफी बढ़िया तरीके से हंसा के चले जाते। इसके अलावा कोटा श्रीनिवास राव, सुधा, दुवासी मोहन ये सभी आर्टिस्ट थे जिनका अच्छी तरह से यूज नहीं हो पाया है फिल्म में। इसके अलावा फिल्म की स्टोरी लाइन में कुछ ऐसे सीक्वेंस देखने को मिलते हैं जो मर्यादा रमणा फिल्म से थोड़े बहुत मिलते जुलते नजर आते हैं, यानी कि उसकी सेट्स सेम टू सेम नजर आती है। मर्यादा रमणा फिल्म का रीमेक वर्जन यानी कि सन ऑफ सरदार जो अजय देवगन को लेकर बॉलीवुड में बना था, उस फिल्म से इस फिल्म का थोड़ा बहुत सीक्वेंस मिलता जुलता नजर आता है। बाकी तो ओवरऑल Poola Rangadu फिल्म यानी कि Thadaka Returns एक क्लीन कॉमेडी एंटरटेनर फिल्म है, जहां पे एक्शन भी बढ़िया है, साथ ही में फिल्म में सभी एक्टर की परफॉर्मेंस भी अच्छी है। Sunil एक शानदार परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। Isha Chawla अपने ग्लैमरस अवतार से हमें जरूर अट्रैक्ट करती है और साथ ही में Veerabhadram और साथ ही में Veerabhadram ने जिस तरह से फर्स्ट हाफ डायरेक्ट किया हुआ है वो काफ़ी अच्छा था। तो मैं 2012 की Telugu language action comedy film Poola Rangadu यानी कि Thadaka Returns को 6.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के कहे तो Poola Rangadu यानी कि Thadaka Returns जो कॉमेडी डिपार्टमेंट में साथ ही में जो कमर्शियल एलिमेंट्स है उसमें ज़रा भी निराश नहीं करेगी, वो सभी चीज़ें अच्छी तरह से आपको कनेक्ट करेगी। बाकी आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि ये फिल्म 2012 की है, मैंने 2012 के हिसाब से रिव्यू किया हुआ है और इस फिल्म की स्टोरी जो रूटीन थी 2012 के हिसाब से भी रूटीन थी जो पहले की मूवीज़ में देखी हुई होगी। तो टोटल 10-12 साल हो चुके हैं, जिस वजह से इस गैप के दौरान आपने ऐसा कुछ देखा हुआ होगा जिसकी वजह से सभी चीज़ें प्रेडिक्टेबल होगी। फिल्म की कॉमेडी भी आपको थोड़ी बहुत रूटीन लग सकती है, लेकिन आप ये सभी चीज़ें इग्नोर करोगे, जैसे कि 2012 के हिसाब से ही देखोगे तो ये एक अच्छी एंटरटेनर फिल्म है जिसे 2021 में वन टाइम वॉच के लिए आप देख सकते हो। इस फिल्म से आप एंटरटेन हो जाओगे। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और फिल्म देखने के बाद हमें कमेंट करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.